Hello guys, welcome to my YouTube channel. और आज हम आपको बताने वाले हैं Apache RTR 180 और 160 का कार्बोरेटर कैसे क्लीन किया जाता है। आप इस वीडियो को देखकर पल्सर 150, पल्सर 180 और Apache RTR 160 4V का भी कार्बोरेटर क्लीन कर सकते हैं। तो गाइस, कार्बोरेटर निकालने के लिए सबसे पहले आपको लेफ़्ट साइड के पैनल को हटा लेना है। तो देखिए, पैनल को निकाल लिया है और अब इसके बाद इस पेट्रोल सप्लाई को बंद करेंगे और फिर इस ब्लैक पाइप को निकालेंगे। ये देखिए, पाइप को निकाल दिया है और अब एक्सेलरेटर केबल को निकालते हैं। ये देखिए, एक्सेलरेटर केबल को निकाल दिया है और अब कार्बोरेटर से एक्सेलरेटर केबल को अलग करते हैं। ये देखिए, एक्सेलरेटर केबल को निकाल दिया है और अब इस क्लैंप को निकालते हैं। और इसके बाद आपको दूसरी साइड से इस क्लैंप को लूज़ करना है। तो चलिए दूसरी साइड से इस क्लैंप को लूज़ करते हैं और राइट साइड वाला क्लैंप भी लूज़ कर लिया है। और अब कार्बोरेटर को बाहर निकालते हैं। ये देखिए, कार्बोरेटर को बाइक से निकाल लिया है और अब इसको क्लीनिंग करने का काम शुरू करते हैं। और गाइस, आपको इस होल को कवर कर देना है ताकि इसके अंदर कोई भी डस्ट वगैरह ना जाए।
तो गाइस क्लीनिंग करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये जो मेरे पास कार्बोरेटर है ये Apache RTR 180 का कार्बोरेटर है और क्लीनिंग का process Apache RTR 180, Apache RTR 160, Pulsar 150 और Pulsar 180, Apache RTR 160 4V सबका प्रोसेस बिल्कुल सेम रहेगा और आप इस वीडियो की हेल्प से उन सब कार्बोरेटर को क्लीन कर सकते हो। तो गाइस कार्बोरेटर क्लीन करने के लिए हमें एक प्लायर, एक स्टार हेड स्क्रू ड्राइवर, एक फ्लैट हेड स्क्रू ड्राइवर, एक 8 mm का डी स्पैनर, एक 14 mm का डी स्पैनर, एक थिन वायर, एक क्लीनिंग ब्रश और एक कार्बोरेटर क्लीनर स्प्रे चाहिए। तो चलिए अब कार्बोरेटर को क्लीन करते हैं। तो गाइस चलिए सबसे पहले इसका फ्लोट चैम्बर खोल लेते हैं। फ्लोट चैम्बर खोलने के लिए ये दो स्क्रूज दिए गए हैं, इन दोनों को ओपन कर लेते हैं। ये देखिए फ्लोट चैम्बर को खोल दिया है और अब इस फ्लोट पिन को हटाते हैं और इस फ्लोट पिन को हटाने के लिए स्क्रू को खोलना पड़ेगा। तो चलिए इस स्क्रू को खोलते हैं। ये देखिए हमने ये स्क्रू भी खोल लिया है और अब फ्लोट और निडल वाल्व को निकालते हैं। और गाइस देखिए ये निडल वाल्व है और अगर ये ख़राब हो रही है तो आपको इसको चेंज करना पड़ेगा क्योंकि इसी की वजह से हमारे कार्बोरेटर में ओवरफ्लो का इशू आता है। और गाइस इसके बाद अब हमें इसका मेन जेट खोलना है, तो हमें 8 mm डी स्पैनर से इस मेन जेट को निकाल लेना है। और देखिए ये हमारा मेन जेट है, ये हमने खोल लिया है और आप देख सकते हैं ये काफ़ी गंदा हो चुका है और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं ये पूरा गंदा हो रखा है। तो गाइस इसके बाद इसका स्लो जेट निकालेंगे, तो चलिए स्लो जेट को खोलते हैं। और ये हमारा स्लो जेट है जो कि हमने अभी निकाला, काफ़ी गंदा हो रखा है, इसे भी क्लीन करना पड़ेगा। तो गाइस मेन जेट और स्लो जेट निकाल लिया है। अब इसके डायफ्राम कवर को ओपन करेंगे।
ये देखिए, ये दोनों स्क्रूज को हमने खोल लिया है और अब डायफ्राम कवर को निकालते हैं। ये वो स्प्रिंग है, इसको साइड रख देते हैं अभी। और देखिए गाइस, इसका डायफ्राम कितना गंदा हो रखा है, यहाँ पर काफ़ी धूल मिट्टी जमी हुई है, तो इसको अच्छे से क्लीन कर लेना है। तो गाइस चलिए अब इसकी बटरफ्लाई को निकालते हैं। और ये देखिए, इसके नीचे से भी काफ़ी गंदा है। तो गाइस देखिए, बटरफ्लाई भी काफ़ी गंदा हो रखा है, काफ़ी डस्ट वगैरह जमी हुई है। इस सबको क्लीन करना बहुत ही ज़रूरी है गाइस। पिकअप का इशू ज़्यादा आता है और मिसिंग का भी इशू आता है इसकी वजह से। तो गाइस चलिए अब 14 mm डी स्पैनर से इसकी चौक को ओपन करते हैं। ये देखिए, चौक को भी निकाल लिया है और अब इसको क्लीन करते हैं। और आपको क्लीन करने से पहले एक बार ये भी दिखा दूं, आप देख लीजिए अंदर कितना गंदा हो रखा है ये देखिए, और ये बाहर भी इतना गंदा है। ये सब क्लीन करना पड़ेगा अच्छे से। तो चलिए इसको क्लीन करते हैं। तो गाइस देखिए, इनको सुपर क्लीन करने से पहले मैं आपको इनके एक बार नाम बता देता हूँ। ये डायफ्राम कवर है, ये चोक है, ये मेन जेट है, ये स्लो जेट है, ये निडल वाल्व है, ये फ्लोट है, ये फ्लोट चैम्बर है, ये स्प्रिंग है जो कि डायफ्राम कवर के नीचे लगा रहता है, ये बटरफ्लाई है और ये कार्बोरेटर है। और अब आपको इनको अच्छे से क्लीन कर लेना है। और अब क्लीनिंग ब्रश की हेल्प से जो भी गंदगी वगैरह लगी हुई है वो सब क्लीन कर लेनी है।
तो देखिए गाइस, ये अच्छे से क्लीन हो गया है। आपको दिखा दूं, ये देखिए हमने पूरी तरह क्लीन कर दिया है और इसके अंदर से इतना डस्ट निकला है जो कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम कर सकता है। और गाइस अब पायलट जेट को क्लीन करते हैं। ये देखिए हमने मेन जेट को क्लीन कर दिया है और उस थिन वायर की हेल्प से इन छोटे छोटे होल्स को भी क्लीन कर दिया है। और अब इसको रख देते हैं। और गाइस इसके बाद अब स्लो जेट को क्लीन करते हैं। और ये देखिए स्लो जेट भी अच्छे से क्लीन कर दिया है और काफ़ी साफ़ हो गया है। और इसे भी साइड में रख देते हैं अब। और अब बटरफ्लाई को क्लीन करते हैं जो कि सबसे ज़्यादा गंदी है। और आपको बटरफ्लाई को बहुत ही ध्यान से क्लीन करना है। ध्यान रहे कि ये इसके साइड की रबर डैमेज ना हो। अगर ये डैमेज हो जाती है या पहले से हो चुकी है तो आपको इसको चेंज कर देना है। और गाइस देखिए हमने बटरफ्लाई भी क्लीन कर दी है और आप देख सकते हैं पहले कितनी गंदी थी और अब एकदम साफ़ है। तो चलिए इसको भी साइड रख देते हैं। और गाइस अब डायफ्राम कवर को क्लीन करते हैं, ये भी काफ़ी गंदा है।
और ये देखिए डायफ्राम कवर को भी अच्छे से क्लीन कर दिया है, ये देखिए। और अब चौक को क्लीन कर लेते हैं। ये देखिए चौक को भी क्लीन कर दिया है। और अब फ्लोट चैम्बर को क्लीन करते हैं। और ये देखिए फ्लोट चैम्बर भी अच्छे से क्लीन कर दिया है। और देखिए ऐसे ही हमने फ्लोट को भी क्लीन कर लिया है और इसको भी साइड रख देते हैं। और देखिए गाइज ये स्प्रिंग भी साफ़ कर दिया है। और देखिए गाइज ये हमारी नीडल वॉल्व है, ये तो क्लीन ही है, इसको भी रख देते हैं। और गाइज देखिए सारे पार्ट्स को अच्छे से क्लीन कर लिया है और अब एक एक करके सबको असेंबल करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइज चलिए सबसे पहले इसका मेन जेट लगा देते हैं। और ये देखिए मेन जेट लगा दिया है। और अब इसके बाद स्लो जेट को लगाते हैं। स्लो जेट भी अच्छे से टाइट कर दिया है। और अब इसकी निडल वाल्व और फ्लोट को लगा देते हैं। ये देखिए फ्लोट और निडल वाल्व को लगा दिया है। और अब वो स्क्रू को लगाते हैं। और ये देखिए गाइस निडल वाल्व और फ्लोट के स्क्रू को लगा दिया है और अभी अच्छे से वर्क कर रहा है। और अब इसके फ्लोट चैम्बर को लगा देते हैं गाइस।
और देखिए फ्लोट चैम्बर को लगाने के बाद इन दोनों स्क्रूज को भी अच्छे से टाइट कर दिया है। और अब इसकी बटरफ्लाई को लगाते हैं। और देखिए आपको बटरफ्लाई को इस डायरेक्शन में लगाना है कि ये स्ट्रिप इस लॉक में फंस जाए। और अब इसका स्प्रिंग और डायफ्राम कवर को लगाते हैं। और गाइस स्प्रिंग को आप किसी भी डायरेक्शन में लगा सकते हो। ये देखिए इसमें कोई डायरेक्शन नहीं है, तो इसको ऐसे लगा दीजिए। और इसके बाद आपको डायफ्राम कवर को लगाना है। एक ये और एक ये, इन दोनों स्क्रूज को अच्छे से टाइट कर देना है। और देखिए डायफ्राम कवर को लगा दिया है, स्क्रूज भी अच्छे से टाइट कर दिए हैं। और अब चोक को लगाते हैं। और 14 mm डी स्पैनर से चोक को टाइट कर देते हैं। और देखिए चोक को भी अच्छे से टाइट कर दिया है। और इसको आप एक बार बाहर को खींचकर और लॉक कर कर देख लेना कि ये प्रॉपर वर्क कर रही है या नहीं। और ये देखिए हमने सारे पार्ट्स को खोलकर कार्बोरेटर को अच्छे से क्लीन कर दिया है और दोबारा से असेंबल भी कर लिया है। और अब इसको बाइक में लगाकर चेक करना है, तो चलिए इसको बाइक में लगा देते हैं। तो गाइस चलिए कार्बोरेटर को बाइक में लगाते हैं। तो गाइस देखिए कार्बोरेटर को लगा दिया है और अब दोनों क्लैंप के स्क्रूज को टाइट करते हैं।
ये देखिए लेफ्ट साइड वाले क्लैंप को तो टाइट कर दिया था और अब राइट साइड वाले क्लैंप को टाइट करते हैं। गाइस देखिए दोनों क्लैंप और एक्सेलरेटर केबल को लगा दिया है और अब इसको पेट्रोल सप्लाई से कनेक्ट करते हैं। ये देखिए पेट्रोल सप्लाई से भी कनेक्ट कर दिया। और आपको पेट्रोल सप्लाई को ऑन करने के बाद आधे से 1 मिनट वेट करना है ताकि पेट्रोल दोबारा से कार्बोरेटर में फिल हो जाए। फिर उसके बाद स्टार्ट करेंगे बाइक को। पैनल भी लगा दिया है और अब पेट्रोल सप्लाई को ऑन करते हैं। और पेट्रोल सप्लाई को ऑन करने के बाद आपको आधे मिनट से 1 मिनट तक वेट करना है ताकि पेट्रोल दोबारा से कार्बोरेटर में फिल हो जाए और फिर बाइक को स्टार्ट करेंगे। तो गाइस देखिए 1 से 1.5 मिनट हो गई है और अब बाइक को स्टार्ट करके चेक कर लेते हैं। तो गाइस देखिए बाइक स्टार्ट हो गई है और अब अच्छे से एक्सेलरेशन भी हो रहा है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करके बताना आपको कैसी लगी। और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.